Hello viewers, welcome on my YouTube channel Apex Tutorials and today we will do informal letter. Informal letter क्या होता है, किसको लिखा जाता है और कैसे लिखा जाता है, ये आज हम सीखने वाले हैं। Informal letter, these types of letters are written to those close to you. इस तरह के लेटर उनको लिखे जाते हैं जो आपके नज़दीक होते हैं। Therefore recipients of informal letters include family, relatives and friends. इसलिए इन लेटर्स को प्राप्त करने वाले जो लोग होते हैं वो फैमिली होती है, दादा दादी, नाना नानी, पापा मम्मी, भाई बहन, और ये जो फैमिली के लोग होते हैं अंकल आंटी, या रिलेटिव्स होते हैं जो आ, हमारे रिश्तेदार होते हैं, उनको इस तरह के लेटर लिखे जाते हैं, या फिर हमारे दोस्त होते हैं, इन सबको लिखे जाने वाले लेटर्स informal letter कहलाते हैं। इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, यानी लेटर, informal letter लिखने के जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो क्या हैं जो हमें दिमाग में रखने चाहिए। Use informal friendly language and tone. देखिए, जब आप लेटर लिख रहे हैं तो ये समझिए कि आप बात कर रहे हैं, तो जैसे आप आपके सामने कोई होता है उससे बात करते हैं, अगर दोस्त होते हैं आपके या फैमिली मेम्बर्स होते हैं या रिलेटिव्स होते हैं तो आप उनसे किस तरह से बात करते हैं, या जब आप किसी ऑफिसर से, अपने टीचर से या कहीं बाहर किसी अजनबी से बात करते हैं तो किस तरह बात करते हैं, दोनों में फ़र्क होता है। तो जब आप अपने दोस्तों से, अपने फादर से, मदर से, रिलेटिव से या अपने फैमिली मेम्बर्स से बात करते हैं तो बड़े फ्रैंक होते हैं, तो उसी तरह की लैंग्वेज आपको अपने लेटर में भी रखनी होती है। आ, वही फ्रैंक वर्ड्स होते हैं। आपका अपना लेटर है, अपनी आपकी अपनी लैंग्वेज है, आप अपने दोस्तों से जिस अंदाज़ में बात करते हैं, जिस स्टाइल में बात करते हैं, वही स्टाइल आपकी राइटिंग में होना चाहिए। Use simple easy to understand words. और वर्ड्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा टिपिकल, बहुत ज़्यादा जो है ऐसे वर्ड्स नहीं होने चाहिए जो इजीली अंडरस्टैंडेबल ना हो। ऐसे वर्ड्स का आप यूज़ करेंगे जो इजी टू अंडरस्टैंड हो, यानी आसानी से समझ में आ जाएं। Write in your natural style, वही जैसे अभी अभी अर्लियर I told you के वही नेचुरल स्टाइल जो है आपका वही रखना है, यानी आप दोस्तों से जिस अंदाज़ में बात करते हैं उसी अंदाज़ को आपको इसमें रखना होता है। अब हम फॉर्मेट की बात कर लेते हैं। फॉर्मेट क्या होता है? First of all you write your own address, means writer's address, यानी जो लेटर को लिख रहा है उसका एड्रेस लिखा जाता है। फिर date of writing the letter, यानी जिस डेट में लेटर लिखा जा रहा है वो डेट लिखी जाती है। फिर सैल्यूटेशंस या ग्रीटिंग्स होता है। सैल्यूटेशन यानी आप जिसको लिख रहे हैं, जैसे फादर को लिख रहे हैं, मदर को लिख रहे हैं, तो वहाँ जो है आपको उसमें लिखना होता है कि आप अपने किस रिश्तेदार को लिख रहे हैं। अगर आप अंकल को लिख रहे हैं तो आप डियर अंकल लिख रहे हैं, लिख सकते हैं। आप जो है अपने ग्रैंड पेरेंट्स को लिख रहे हैं तो डियर दादा, डियर नाना, डियर दादी, डियर नानी ऐसे लिख सकते हैं। डियर मदर, डियर मम्मा, ऐसे जो भी आप जिसको कहते हैं, डियर ब्रदर, डियर सिस्टर या फ्रेंड्स को लिख रहे हैं तो उनका नाम आ जाएगा। फिर इसके बाद आती है आपकी बॉडी, जिसमें आप अपनी बात को रखते हैं, जो आप कहना चाह रहे हैं वो कहते हैं। उसके बाद जो है वो जो आपकी बॉडी है वो टू पैराज या सिंगल पैरा या मल्टी पैराज में भी हो सकती है। informal letter में ऐसा कुछ नहीं होता है कि आपको कहा जाए कि आप किस तरह से शुरुआत करेंगे। बिल्कुल फ्रैंकली आप उसे शुरुआत कर सकते हैं, कहीं से भी शुरुआत कर सकते हैं और किसी भी तरह से उसको लिख सकते हैं। वो दो तीन पैरा में हो सकती है, एक पैरा में हो सकती है, चार पैरा में हो सकती है, पैराज में हो सकती है, वो आप आपका अपना स्टाइल है। फिर कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग आता है, फिर आपको क्लोज करना है तो आपको कॉम्प्लीमेंट देना होता है। informal letter के कॉम्प्लीमेंट में आप लिख सकते हैं विद लव, योर्स अफेक्शनेटली, इस तरह से आप वहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग दे सकते हैं। इसके बाद फिर आपका नेम लिखा जाता है, यानी जो लेटर को लिख रहा है उसका नेम लिखा जाता है। इसके बाद आइए एक सोल्ड एग्जाम्पल देख लेते हैं, क्वेश्चन और क्वेश्चन के साथ उसका आंसर देख लेते हैं। Now see question. You are back after spending 10 days of your winter vacation with your grandparents living in a village in Haryana. Write a letter to your grandparents telling them how you enjoyed your stay with them and all the fun activities you did at the village. आप जो है दस दिन अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास बिताने के बाद, जो किसी हरियाणा के किसी विलेज में, गांव में है, वहाँ पे दस दिन आपने उनके साथ अपने ग्रैंड पेरेंट्स के, मोस्टली गर्मियों सर्दियों की छुट्टी दी गई है, तो मोस्टली छुट्टियों के अंदर जो है बच्चे कहाँ जाते हैं, अपने नाना नानी मामा मामी के यहाँ जाते हैं। तो वही है ग्रैंड पेरेंट्स में, यहाँ समझिए कि आप अपने नाना नानी के यहाँ गए थे हरियाणा के किसी विलेज में और वहाँ दस दिन बिता कर आए हैं। तो अब आप आने के बाद अपने ग्रैंड पेरेंट्स को, अपने नाना नानी को एक लेटर लिखिए ये बताने के लिए कि आपने कितना एंजॉय किया उनके साथ और आपका वहाँ का एक्सपीरियंस कैसे रहा। All the fun activities you did at the village, और गांव के अंदर जो कुछ भी आपने हंसी मजाक किया है या मज़े किए हैं उन सब के बारे में लिखिए। तो let we see the solution. First of all, as earlier I told you in the format, you write your address. आपको अपना एड्रेस लिखना होता है। देखिए, आप अपने नाना नानी को हरियाणा में लिख रहे हैं तो आपका एड्रेस कहीं और का होना चाहिए। जैसे इसके अंदर दिया गया है, इसमें दिया फोर पार्क रोड देहरादून उत्तराखंड, यानी देहरादून का एड्रेस दिया गया है। उसके बाद स्पेस आएगा, स्पेस के बाद डेट आएगी, डेट वो डेट जिस डेट में आप लेटर लिख रहे हैं। इसके बाद फिर स्पेस आएगा और फिर आपका सैल्यूटेशन आता है जिसके अंदर आपको लिखना है। तो अभी आप नाना नानी को लिख रहे हैं तो डियर नाना या डियर नानी दोनों भी लिख सकते हैं, डियर नानी एंड नाना।
उसके बाद आपको आपका लेटर है, आपकी बॉडी है, जिस तरह से आप अपने नाना नानी से बात करते हैं उस तरह से आप लिख सकते हैं। अब जैसे आप इसके स्टार्टिंग में ज़रा सा देख लूँ, इन्होंने लिखा कि what fun it was to be with you during the winters, यानी कोई फॉर्मल सेंटेंस नहीं है, कोई फॉर्मेलिटी नहीं है, बिल्कुल टू बी फ्रैंक एकदम जिस तरह से नाना नानी से बात करते हैं उसी तरह से लिखना शुरू किया कि कितने मज़े किए आप लोगों के साथ सर्दियों में, सर्दियों की छुट्टी में। To sleep till late and then play with you all day, यानी सुबह को देर तक सोना और फिर सारा दिन आपके साथ खेलना। I will miss during my school days, school में जाते हुए, स्कूल के दिनों में इन सारे दिनों को मैं मिस करूँगा। What made it more special was that I was with you and Nana without mummy and papa, है ना, यानी आपके साथ जो है मोर स्पेशल और ज़्यादा ख़ास ये बन जाता है कि मैं आपके साथ था, मम्मी पापा नहीं थे, अकेला था। तो मम्मी पापा तो रेस्ट्रिक्शंस देते हैं, मम्मी पापा तो जो है टोकते हैं, और आपके साथ मैंने बड़े मज़े किए। इसके बाद आप और इसमें लिखा हुआ है, लेकिन आप अपनी तरह से अपना अपनी लैंग्वेज उसमें लिख सकते हैं। आप अपने मामा मामी का ज़िक्र कर सकते हैं, आप अपने ममेरे भाई का बहनों का ज़िक्र कर सकते हैं, या और वहाँ पड़ोसी हैं, या और आपके दूसरे ग्रैंड पेरेंट्स भी अगर वहाँ पे आपके ग्रैंड पेरेंट्स की सिस्टर ब्रदर वहाँ पे रहते हैं उनका ज़िक्र कर सकते हैं। Anything whatever you like, जो भी आप चाहें वो उसका आप जिक्र कर सकते हैं। इसके बाद आप इसका जो है क्लोजिंग देख लेते हैं। क्लोजिंग के अंदर उसने दिया है कि mummy says it is now time for me to study for exams, यानी मम्मी ये कहती है कि अब मेरा टाइम क्या है, एग्ज़ाम्स की तैयारी करने का है। I will write you to you letter, मैं आपको बाद में लिखूंगा। इस तरह से क्लोजिंग होती है। और क्लोज इसके बाद जो है लव you lots, यानी जो है आपको कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग देना होता है। तो यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट है लव, लव you lot, और उसके बाद नेम लिखना होता है। इसने नेम लिखा है नितिन या कुछ भी, इसमें शायद क्वेश्चन में नेम नहीं दिया गया, क्वेश्चन में नेम नहीं है, आप कुछ भी नेम यहाँ पे लिख सकते हैं। इस तरह से आपका informal letter कंप्लीट हो जाता है। इसी तरह से किसी को भी लेटर लिखा जा सकता है, फॉर्मेट यही रहता है। तो informal letter, hope you understood well and now you can write an informal letter. Video पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel and press bell icon ताकि न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। For more videos keep watching Apex Tutorials.